UAMU, BSC Nursing, JNM, NM, Paramedical First Counseling 2024 आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कैसे आपको अपने मुबाइल फॉन के द्वारा First Counseling यहाँ पर करनी है काफी इंपोर्टेंट यह वीडियो रहने वाली स्टुडेंट वीडियो को पूरा देखना यहाँ पर मैं हर प्रोसेस आपको step by step बताऊंगा और जो भी मैं step बताऊंगा इसको आपको अच्छे से देखना है अच्छे से सुनना है काफी महत्वपूर्ण यह वीडियो रहने वाली स्टुडेंट सबसे पहले ध्यान देने स्टुडेंट आपको कुछ नहीं करना है अपना mobile phone के जो chrome browser रहता है जिसे आप google कहते है आपको normally chrome browser पर जाना है chrome browser पर जाके आपको क्या करना है student मैं आपको सारी process बतारो ठीक है chrome browser के google पर जाना है google पर search करना है hnb-umu search करोगे जो पहला link है hnb-umu उस पर आपको click करना है click करने के बाद आपको नीचे नीचे score down करना है पहला link आपको दिख रहा होगा nursing oblique paramedical counseling यहां पर एक चीज ध्यान देना bsc nursing वालों के लिए अलग से counseling का portal खुलेगा तो same portal आपका इसी तरह के से रहेगा counseling का लेकिन date अलग से आएगी इसलिए के रहा हूँ अगर आपने अभी तक भी चैनल को subscribe नहीं किया तो चैनल को subscribe कर लेना process सेम रहने वाला है चाहें वो paramedical की बात करे, NM की बात करे, GNM की बात करे msc nursing की बात करे, post basic nursing की बात करे पहले वाले link पर आपको click करना है click जब आप करोगे, कुछ इस तरीके का interface आएगा ध्यान देने student आपको roll number डालना है roll number who डालना है, जो आपका admit card में mention होगा roll number डालना है, date over डालनी date over जब आप डाल दोगे, login पर आपको click करना है log in पर जैसे आप click करोगे student आएगा OTP आएगा, OTP आपको डालना है ध्यान देने student जो registered number है आपका in case आपके mobile number पर OTP नहीं आ रहा है जो form में आपनी email ID डाली है उस पर भी OTP आ रहा है, श्टोड नीची का आप ध्यान रखना OTP आपको डालना है, जैसे OTP आप डाल दोगे उसके बाद आपको submit पर click करना है submit पर जैसे आप click करोगे उसके बाद कुछ इस तरीके का interface आएगा यहाँ पर आपकी details हो करेगा आपकी rank हो करेगा, कितनी rank आप क्या रिखिए आपको क्या करना है, नीचे नीचे score down करना है वहाँ पर option होगा next का देखरे हैं, next वाले बटन पर आपको click करना है जैसे आप next वाले बटन पर click करोगे student उसके बाद वहाँ पर option आएगा counseling fees का, ठीक है student, मैं आपको दुबार से दिखा देता हूँ counseling fees payment का option आएगा वहाँ पर लिखा होगा counseling fees जैसे की G&M, NM वालों की, यहाँ पर 1000 paramedical वालों की 1500 post-facing, MSC nursing जब BAC nursing वालों की वोगी तो उनकी भी फीचे आपे 1500 रहेगी, आपको normally next बटन पर click करना, यहाँ पर एक चीज़ द्यान देन student payment का option यहाँ पर गलती से भी जो ठल्डे नमबर का option है, UPI उससे payment मत करना, student अगर आप payment करोगे तो आपका transaction फस जाएगा और हो success नहीं होगा इस चीज़ का आप धियान रखना, तो आप किसी का debit card मांग लेना, अपने relative का, उनके debit card से ATM से यहाँ पर पहला वाला option उस पर क्लिक करना है, जैसे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर card नमबर माएंगेगा, यह सारी detail आप भरोगे, उसके बाद आपको make payment पर क्लिक करना है, जैसे आपकी fee submit हो जाएगी, तो इस तरह के साएगी counseling fees, status success जैसी यह सोग कर लेगा, उसके बाद आपको next button पर क्लिक करना है, जैसे आप next button पर क्लिक करोगे, उसके बाद आपके पास आएगा preference section अब इसे अच्छे से संबने student, तो ध्यान देन श्टूरों, preference कैसे आपको बननी है, मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पर आपके पास colleges आएंगे और यहाँ पर option है move और remove का, तो ध्यान देन श्टूरों जो आपको first preference में जो colleges चाहिए, for example के लिए इस candidate को government colleges रानी पोकरी का चाहिए, तो मैंने यहाँ से रानी पोकरी का colleges सेलेक्ट करके, जो यहाँ पर button देख रहे होंगे, आप move का तो move वाले पर आप जैसी क्लिक करोगे, तो preference first में हो colleges आएगा, फिर second number पर जैसे student को देरा दूंगा colleges चाहिए था, तो यहाँ से देरा दूंगा colleges filter वाले option से select करके, move करके, यह preference second में आए जाएगा, ठीक इस परकार से आपको करना है, जहाँ जहाँ आप colleges चाहते हैं, अपनी preference के according आपको भरना है, जब आप यह चीजे भर दोगे student, उसके बाद आपको यहाँ पर scroll down करने, ठीक है, move preference के बगल में scroll down करेंगे, तो यहाँ पर कुछ इस तरीके से option आएगा, up, down, save preference, तो आपको normally save preference वाले option पर क्लिक करने, जैसे आप save preference वाले option पर क्लिक करेंगे, तो यहाँ पर message आएगा, preference saved successfully, आपको normally ok पर क्लिक करने, जब आप ok पर क्लिक कर दोगे, उसके बाद यहाँ पर निचे निचे scroll down करने student, यहाँ पर option है, preview और submit का, तो ध्याँ देने का message आएगा, application submitted successfully, आपको normally ok पर क्लिक करने है, जब आप ok पर क्लिक कर लोगे, उसके बाद आपने जो जो preference भरी है, उसका print form में यहाँ पर आ जाएगा, आपको normally print वाले option पर क्लिक करना है, और pdf ओमें आपका counseling का process complete हो जाएगा, बाकि ध्यान देने student, यह video काफी important रहने वाली है, मैंने आपको सारी चीज़े बता दिया, कैसे कैसे करना है, final print निकलेगा, आपको transaction debit card के तुरू करनी है, और preference में मैंने आपको बता दिया, starting में government colleges डालना है, अगर आपकी rank जादा है, private colleges में state जो seat रहती है, state quota की seat, वहाँ से अगर आप करने के interested हो, आपके penis out करते हैं, तो उस condition में आपको government preference बनने के बाद ही हो colleges डालना है, otherwise अगर आप नहीं चाहरे private colleges में admission, तो government preference ही आपको डालनी है, अगर आपकी rank जाद अच्छी है, तो ध्यान देने इन केस आपको government colleges नहीं मिलता है, तो second counseling यहाँ पे होगी, फिलाल कर इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, thank you.